क्या स्टूडेंट्स आपने कभी सोचा है कि one gram per centimetre cube किस तरह से thousand kilogram per cubic metre के बराबर में होता है? अक्सर आपने देखा होगा कि जब हम ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब को किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं। अक्सर स्टूडेंट्स मेरे मुझसे पूछते हैं कि सर जब ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो हमें तो थाउजेंड से डिवाइड करना चाहिए, हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई क्यों करते हैं? तो आज की इस वीडियो में हम यही प्रूफ करने जा रहे हैं कि one gram per centimetre cube किस तरह से thousand kilogram per cubic metre के बराबर होता है। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स इस प्रूफ को करने से पहले दो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगर मैं आपसे कहूँ, जैसा कि आपको ये पहले से पता भी होगा और आपको पक्का याद भी होगा, जब भी आप किलोग्राम से ग्राम में कन्वर्जन करते हो, यानी किलोग्राम के अंदर आपको कोई वैल्यू गिवन है और अगर आपको उसको ग्राम में कन्वर्ट करना होता है तो हम क्या करते हैं, उस गिवन वैल्यू को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं। और अगर हम रिवर्स प्रोसेस करेंगे, यानी अगर हमारे पास कोई वैल्यू ग्राम में हो और हम उसको किलोग्राम में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे तो हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। ये आपने पहले भी पढ़ा होगा। क्योंकि हम इसलिए ऐसा करते हैं क्योंकि वन के जी बराबर होता है थाउजेंड ग्राम के, कि एक किलोग्राम में थाउजेंड ग्राम होते हैं, आपको ये पक्का याद होगा। और अगर मैं आपसे पूछूं कि एक ग्राम में कितने के जी होते हैं, तो हम स्टूडेंट उसके लिए क्या करेंगे, थाउजेंड यहाँ पर ग्राम से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, नीचे जाके क्या होगा, किलोग्राम से डिवाइड करेगा। तो इसका मतलब एक ग्राम में one divide by thousand K G होते हैं। तो देखो यही बात मैंने यहाँ पर लिखी है जो कि आपको पहले से पता है। जब भी हम ग्राम से किलोग्राम में कन्वर्जन करते हैं, यानी छोटी वैल्यू को, छोटी फिजिकल क्वांटिटी को बड़ी फिजिकल क्वांटिटी के अंदर जब हम कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं तो हम थाउजेंड से डिवाइड करते हैं। या आप ऐसे कह लो, जब हम ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो थाउजेंड से डिवाइड करते हैं। क्यों डिवाइड करते हैं, ये मैंने आपको यहाँ पर एक तरह से छोटा सा प्रूफ करके बता दिया कि थाउजेंड यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, नीचे आके डिवाइड होगा। इसी तरीके से स्टूडेंट्स अगर हम सेंटीमीटर और मीटर की कन्वर्जन की बात करें तो जब भी आपको कोई वैल्यू मीटर में गिवन होती है और अगर आपको उसको कन्वर्ट करना हो सेंटीमीटर में तो आप क्या करते हो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हो। और अगर मैं रिवर्स प्रोसेस पूछूं, अगर आपको कोई वैल्यू सेंटीमीटर में गिवन है और अगर आपको उसको कन्वर्ट करना हो मीटर में तो उसके लिए आप क्या करोगे, हंड्रेड से डिवाइड करोगे। ऐसा हम क्यों करते हैं, क्योंकि आपको ये पता है कि एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। और अगर मैं आपसे पूछूं एक सेंटीमीटर में मीटर कितने होते हैं, तो वही प्रोसेस है, हंड्रेड यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है सी एम से, नीचे जाके डिवाइड करेगा, इसका मतलब one C M is equal to one divide by hundred metre. या आप ऐसे भी कह सकते हो, मैं अगर आपसे पूछूं भाई सेंटीमीटर से जब हम मीटर में कन्वर्जन करते हैं तो हंड्रेड से डिवाइड क्यों करते हैं, तो ये हो गया इसका एक छोटा सा प्रूफ कि एक सेंटीमीटर बराबर होता है one divide by hundred metre के।
तो अब स्टूडेंट्स हम आ जाते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा प्रूफ था कि एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के अंदर थाउजेंड किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर क्यों होते हैं। तो स्टूडेंट्स हम ले लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड को, तो वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो स्टूडेंट जैसा कि आपको जो चीज़ें पहले से पता है हम उसी को यहाँ पर अप्लाई करेंगे। हमें ये बात पता है कि जब भी हम ग्राम से किलोग्राम में conversion करते हैं तो थाउजेंड से डिवाइड करते हैं। तो स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड को प्रूव करने की कोशिश की है। तो यही चीज़ें हम यहाँ पर जो हमने मैं आपको शुरू में बताए, रिमेंबर में बातें बताएं, वही हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं। तो स्टूडेंट्स मैंने क्या किया, ग्राम को यानी वन ग्राम को मैंने कन्वर्ट किया केजी के अंदर। तो आपको पता है कि जब भी हम ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो हम क्या करते हैं, थाउजेंड से डिवाइड करते हैं। तो यही तो मैंने यहाँ पर किया है, वन डिवाइड बाय थाउजेंड और मल्टीप्लाई बाय केजी, सही है। और यहाँ पर जो अपॉन की साइन है इसको मैंने लिख दिया इस फॉर्म में, डिवाइड की फॉर्म में, और सी एम क्यूब। अब सी एम क्यूब स्टूडेंट्स यहाँ पर यूनिट है किसका, वॉल्यूम का। और आपको बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू पता है, अगर मैं आपसे पूछूं जब भी आप सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करते हो तो आप उसके लिए क्या करते हो, हंड्रेड से डिवाइड करते हो, क्योंकि हमारा गोल क्या है, हमें ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब को कन्वर्ट करना है किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में। तो वन ग्राम को जब हमने केजी में कन्वर्ट किया तो यहाँ पर आ गया one divide by thousand K G, यानी वन ग्राम की जगह मैंने क्या लिख दिया, one K G divide by thousand, divide की साइन लगाई। अब स्टूडेंट्स अगर मैं आपसे पूछूं सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, हंड्रेड से डिवाइड करते हैं, लेकिन यहाँ पर सी एम का क्यूब है, तो अगर आपको एक सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना होता है तो आप हंड्रेड से एक बार डिवाइड करते हो, लेकिन यहाँ पर सेंटीमीटर का क्यूब है, इसका मतलब यहाँ पर आप कितनी बार हंड्रेड से डिवाइड करोगे, तीन बार हंड्रेड से डिवाइड करोगे। तो अपॉन की साइन को मैंने यहाँ पर लिख दिया डिवाइड की फॉर्म में, और फिर मैंने तीन बार हंड्रेड से इसलिए डिवाइड किया है क्योंकि यहाँ पर सी एम क्यूब है। वही कॉन्सेप्ट मैंने लगाया है जो कि आपको पहले से पता है, जब भी हम सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो हंड्रेड से डिवाइड करते हैं। क्योंकि यहाँ पर सी एम क्यूब था इसलिए मैंने तीन बार हंड्रेड को यहाँ पर डिवाइड कर दिया, और मीटर को तो हम अपॉन में ही रखेंगे। और यहाँ पर मैंने तीन मीटर क्यों लगाए हैं, क्योंकि यहाँ पर सी एम क्यूब है और सी एम क्यूब को कन्वर्ट करना है हमें क्यूबिक मीटर में, तो इसलिए मैंने यहाँ पर तीन मीटर यूज़ किए हैं। अब स्टूडेंट्स हम देख लेते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब तो सिंपल मैथ अप्लाई होगा। फिर से आपको बता देता हूँ, ग्राम को किलोग्राम में लाने के लिए मैंने वन को डिवाइड कर दिया थाउजेंड से, डिवाइड की साइन लगाई, और सी एम क्यूब को क्यूबिक मीटर में लाने के लिए वैसे तो सेंटीमीटर को मीटर में लाने के लिए हम हंड्रेड से एक बार डिवाइड करते हैं, लेकिन यहाँ पर सी एम क्यूब था इसलिए मैंने तीन बार हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, और मीटर को आपस में मैंने न्यूमरेटर के अंदर तीन बार मल्टीप्लाई कर दिया। अब स्टूडेंट्स हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो मीटर यहाँ पर तीन है, इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या हो जाएगा, क्यूबिक मीटर हो जाएगा।
सही है। तो one K G divide by thousand को मैंने सेम रखा, डिवाइड की साइन मैंने एज it is लगाई, मीटर मैंने इन तीनों को मल्टीप्लाई कराया तो ये हो गया क्यूबिक मीटर, डिवाइड की साइन लगाई और हंड्रेड को मैंने थ्री टाइम्स आपस में इटसेल्फ मल्टीप्लाई कराया तो हमारे पास वैल्यू आ गई one zero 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 zero. अब स्टूडेंट्स आपको पता है जब भी हम डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो हमारा न्यूमरेटर बन जाता है डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर बन जाता है न्यूमरेटर। तो हम ये वैल्यूज़ को जो कि डिवाइड के बाद लिखी हुई है अपॉन की फॉर्म में इसको इंटरचेंज कर देते हैं। तो one K G divide by thousand को मैंने सेम रखा, मल्टीप्लाई की साइन लगाई और यहाँ पर हमारे पास जो डिनोमिनेटर में वैल्यू थी वो आ गई न्यूमरेटर में और जो न्यूमरेटर में क्यूबिक मीटर था वो चले गया डिनोमिनेटर में। तो अब स्टूडेंट्स यहाँ पर थाउजेंड से, तो अगर मैं थाउजेंड के तीन ज़ीरो इन तीन ज़ीरो से कैंसिल कर दूँ तो बाकी हमारे पास क्या बचेगा। थाउजेंड के यहाँ पर जो तीन ज़ीरो थे इसको मैंने इन तीन ज़ीरो से कैंसिल कर दिया तो हमारे पास यहाँ पर बचा one K G multiply by thousand divide by cubic metre. और थाउजेंड को अगर मैं वन से मल्टीप्लाई कराऊंगा तो क्या आ जाएगा, thousand kilogram per cubic metre. तो स्टूडेंट से हमारा प्रूव हो गया कि हमारा one gram per C M cube बराबर किसके होता है, thousand kilogram per cubic metre के। तो ये हमने प्रूफ कर लिया। किस तरह से प्रूफ किया, वही हमने नॉलेज यूज़ की सेंटीमीटर और ग्राम की। तो ये हमारा प्रूफ हो गया। अब हम इसको समझ लेते हैं एक एग्जाम्पल से। अब स्टूडेंट्स अगर मैं आपसे कहूँ कि आपके पास एक वैल्यू गिवन हो ग्राम पर सी एम क्यूब में सेवन पॉइंट एट और आपसे कहा जाए कि seven point eight gram per C M cube को कन्वर्ट करो किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में, तो सिंपल स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू लिखनी है। आपको हमेशा ये बात याद रखनी है, जब भी आप ग्राम पर सी एम क्यूब को किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में लेके जाओगे तो थाउजेंड से आप गिवन वैल्यू को क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे। तो हमारे पास गिवन वैल्यू थी सेवन पॉइंट एट, तो सेवन पॉइंट एट को हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, थाउजेंड से, और यूनिट मैंने लगा दिया किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर। तो जब आप सेवन पॉइंट एट को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास आ जाएगा seven thousand eight hundred kilogram per cubic metre. और ये जो वैल्यू है बेसिकली स्टूडेंट्स क्या है, ये डेंसिटी है आयरन बॉल की। आपको पता होगा कि ग्राम पर सी एम क्यूब और किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर ये बेसिकली क्या है, डेंसिटी के यूनिट्स हैं। Gram per C M cube C G S के अंदर आपका यूनिट है डेंसिटी का और kilogram per cubic metre S I unit है डेंसिटी का। तो हमारे पास स्टूडेंट्स आंसर आ गया seven thousand eight hundred kilogram per cubic metre. तो ये हमारे पास डेंसिटी आ गई किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में। कैसे निकाली हमने, गिवन वैल्यू को सिंपल थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया। इसी तरीके से स्टूडेंट्स अगर मैं आपसे कहूँ, अगर आपके पास वैल्यू होती two point eight gram per C M cube और आपको उसको कन्वर्ट करना होता किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में, तो आंसर आपका क्या आता है। यहाँ पर जब हमारे पास वैल्यू थी सेवन पॉइंट एट तो आंसर आ रहा था सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड। अब अगर है टू पॉइंट एट ग्राम तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, टू एट जीरो जीरो। कैसे आया, हमने सिंपल टू पॉइंट एट को थाउजेंड से मल्टीप्लाई कराया तो हमारे पास किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर के अंदर डेंसिटी आ गई टू थाउजेंड एट हंड्रेड।
इसी तरीके से अगर हमारे पास वैल्यू हो ग्राम पर सी एम क्यूब में फोर पॉइंट फाइव, तो किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। कैसे आई, फोर पॉइंट फाइव को हमने थाउजेंड से मल्टीप्लाई कराया। इसी तरीके से अगर हमारे पास वैल्यू हो ग्राम पर सी एम क्यूब में एट पॉइंट एट, तो एट पॉइंट एट को जब आप थाउजेंड से मल्टीप्लाई कराओगे तो किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में आपके पास डेंसिटी आ जाएगी एट थाउजेंड एट हंड्रेड। अब स्टूडेंट्स ये आपके लिए छोटा सा एक प्रॉब्लम प्रैक्टिस के लिए, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको एल्युमिनियम की डेंसिटी बताई जाए two point seven gram per C M cube और आपसे कहा जाए कि इसको कन्वर्ट करो किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में, तो आपको सिंपल क्या करना है, आपको समझ में आ गया होगा, थाउजेंड से मल्टीप्लाई कराना है गिवन वैल्यू को और कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर क्या आएगा। तो स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा कि क्यों जब भी हम ग्राम पर सी एम क्यूब को किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो थाउजेंड से हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।